नगर निगम दक्षिन के वार 56 से निर्दलिय प्रत्याशी राजेश कुमार एड़ोकेट का जनसंपर्क निरंतर जारी है वार वासियों का समर्थन निर्दलिय प्रत्याशी राजेश एड़ोकेट को मिल रहा है रविवार को एडवोकेट राजेश ने विज्ञानगर के मार्किट में जिन संपर्क किया वेपारियों से मिलकर अपने समर्थन में मतदान करने की अपिल की वेपारियों ने भी अपनी समस्याओं से नुर्दलिय परत्याशी को अफगत कराया उन्होंने कहा कि हमारे शेत्र में गंद की रहती है कभी साफ सफाई नहीं होती अब हम यहीं जाते हैं कि अगर आप जीत कर आते हैं तो हमारे शेत्र की समस्याओं का निवारण करेंगे प्रत्याशी ने वैपारियों से वादा किया कि अगर वह जीत कराते हैं तो आपकी सभी समस्याओं का नरा करण किया जाएगा आज मैंने मेरे बार के व्यापारियों से जनसन पर किया उनकी समस्याओं को जाना और उनको आश्वासन दिलाया कि जो जो समस्याओं की है मैं उनको दूर करूँबा व्यापारियों ने भी मुझे बहुत आश्वास साथ दिया और आशिरवाद दिया कि वह उन्होंने कहा कि राजेश तू जीतेगा क्योंकि तू लोकल निवासी है इस्थानी निवासी है और सबसे बड़ी बात यहां के जितने भी पार्शत पूर रह चुके हैं उन्होंने कभी भी व्यापारियों का ध्यान नहीं रखा उनके उनसे अपेक्षा हैंगी तूर रखा उनको उनकी सुईदाओं को ध्यान नहीं रखा मैंने उनको अश्वत दिया कि जो भी समस्या हैं उनकी बात जो भी एरिये में हैं उनकी तुकानों के पास-पास हैं मैं उसको दूर करूंगा और उनकी समस्याओं का निराकरन करूंगा